Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे मुंबई की फ़ेमस pav bhaji की रेसिपी और फटाफट से घर पे बनाएंगे। और pav bhaji बनाने में जितना टाइम लगता है उसके आधे टाइम में हम ये सब्ज़ी तैयार करेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताएंगे। इसके लिए यहाँ पे मैंने बेसिक सब्जियाँ ले रखी हैं, तो शिमला मिर्च, गाजर, प्याज, टमाटर एंड अदरक लहसुन कुटा हुआ। आलू यहाँ पे बॉईल करके पहले से रख लिए हैं। कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रखेंगे। इसमें थोड़ा सा हम बटर डालेंगे, टू स्पून। बटर जले नहीं इसलिए हम इसमें वन स्पून ऑयल भी ऐड करेंगे। अब ये जब गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें तेज पत्ते का तड़का दे देंगे। तेज पत्ता थोड़ा सा तटक चटक जाएगा, फिर उसके बाद हम इसमें जो अदरक लहसुन कुटा हुआ है वो डाल देंगे। फिर उसके बाद हम इसमें प्याज को ऐड करेंगे। प्याज को भी हमें थोड़ा सा भूनना है। प्याज थोड़ा सा भुनने के बाद फिर हम इसमें गाजर ऐड कर देंगे। गाजर पकने में टाइम लगता है तो इसलिए हम पहले गाजर को डाल देंगे प्याज के बाद, और इसे डाल के भी हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। अब इसके बाद हम शिमला मिर्च डाल देंगे, इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। एंड the last हम टमाटर को ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने दो टमाटर ले रखे हैं, एक शिमला मिर्च था, एक गाजर और एक प्याज, सब एक एक यूज़ किया है। टमाटर मैंने दो यूज़ किए हैं। अब टमाटर डालने के बाद हम इसमें सीधे नमक डालेंगे, फिर उसके बाद हल्दी डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेते हैं। सारी सब्जियां डालने के बाद ही मैंने नमक डाला है ताकि ये अच्छे से गल जाए। अब इसमें मैंने टू स्पून pav bhaji masala ऐड किया है। pav bhaji बनाने के लिए पाव भाजी मसाले का ही यूज़ करेंगे। और मिर्ची यहाँ पे मैंने वन स्पून डाली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। भाजी जितनी चटपटी बनती है उतनी ही अच्छी लगती है खाने में, तो इसलिए मैंने थोड़ी मिर्ची ज़्यादा डाली है। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि ये जो सब्जियां हैं हमारी अच्छे से स्टीम होकर के भी पक जाएंगी। तो इसको थोड़ा मिक्स कर लेते हैं, फिर उसके बाद इसे हम थोड़ा ढाँक देंगे कि ढक करके ये दो मिनट के लिए ढाँक के छोड़ेंगे। तब तक हम आलू को मैश कर देते हैं जब तक हमारी सब्जियां पकती हैं। तो आलू को इस तरीके से हमने मैश कर लिया है अच्छे से। अब हम अपनी सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं और सब्जियां भी देखिए हमारी बहुत अच्छे तरीके से प्रॉपर पक गई हैं। इसे मैश करके ही पकाते हैं, अच्छे से इसको मैश किया जाता है ताकि सब्जियां अच्छे तरीके से गल जाएं इसमें। तो ये देखिए मसाले भुन गए, सब्जियां पक गई। अब इसमें हम आलू को ऐड कर देंगे। तो जो आलू हमने मैश कर दिया है वो सारा आलू हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम इसे मिक्स कर लेते हैं। तो मसालों के साथ आलू को हम थोड़ा सा इस तरीके से भून लेंगे ताकि आलू का अच्छा सा इसमें मिक्स हो जाए, मसालों में अच्छे से घुल मिल जाए। तो ये देखिए इस तरीके से मैश करते हुए आपको दिखाई भी नहीं दे रही होगी कि सारी सब्जियां गई कहाँ, सब मसाले जैसी दिख रही है। यही पाव पाव भाजी की खासियत होती है कि भाजी में बिल्कुल सब्जियां गल जाती हैं। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे कि भाजी की कंसिस्टेंसी का हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा हमें गाढ़ी नहीं रखनी है, बिल्कुल इस तरीके की रखनी है। तो थोड़ा ढक के पकाएंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए।
ये देखिए बॉईल आ गया अच्छे से। अब इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। तो ये हमारी भाजी बन करके रेडी हो गई है। अब हम अपना पाव तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे ये नॉर्मल पाव जो मार्केट में अवेलेबल होता है वही पाव है। अब इसको इस तरीके से हम पहले इसको बीच में से कट करेंगे। तो यहाँ से हम बीच में से इसको काट लेते हैं और काटने के बाद हम इसे तवे पे सेक लेंगे। तो यहाँ पे इसको सेकने के लिए यहाँ पे बटर डाल दिया है। अच्छा, पाव सेकने के भी दो तरीके होते हैं। आप चाहें तो बटर में थोड़ी सी लाल मिर्ची या pav bhaji masala भी थोड़ा डाल करके और पाव को सेक सकते हैं और एक सिंपल तरीके से सेक सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिंपल तरीके से ही पाव को सेका है, क्योंकि जब हम भाजी खाएंगे तो भाजी में ऑलरेडी मसाला ही है। तो यहाँ पे पाव मैंने प्लेन ही सेक दिया है। तो दोनों तरफ से इस तरह उलट पलट के सेक लेंगे ताकि पाव हमारे अच्छे तरीके से क्रिस्पी से पक जाए।
अब हम इसे अपने सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारी चटपटी सी pav bhaji बन करके रेडी हो गई है। तो हम सबसे पहले भाजी को एक कटोरी में सर्व कर लेंगे। ऊपर से धनिया से गार्निश कर लेंगे। धनिया हमने पहले भी डाल लिया है, ऊपर से और गार्निशिंग कर लेते हैं धनिया की। और ये पाव जो हमने सेक रखा है बटर में अच्छे तरीके से, इसे भी हम इस तरीके से सेट कर देंगे। थोड़े से सैलेड इसमें डालेंगे, तो कटा हुआ प्याज, थोड़े से नींबू के टुकड़े एंड हरी मिर्च। आप चाहें तो भाजी में नींबू थोड़ा सा निचोड़ सकते हैं, जिससे इसका भाजी का टेस्ट और अच्छा आएगा। तो ये देखिए, ये हमारी बहुत ही टेस्टी सी pav bhaji बन करके रेडी हो गई है। बहुत ही कम टाइम लगा है, सिंपल तरीके से बनाए हम हमने और बेसिक सब्जियों का यूज़ किया है जो आपको इजीली गर्मियों में भी अवेलेबल हो सकती है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा एंड मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर के आऊँ आपको पता चल सके। एंड प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। Thank you for watching.